तो चलिए doston, आज का टॉपिक हमारा जो है खाद्य जाल, ठीक है। खाद्य जाल क्या होता है, आज हम खाद्य जाल के बारे में पढ़ने वाले हैं। मैंने आपको एक प्रॉपर वीडियो अपलोड कर दी खाद्य श्रृंखला के ऊपर, आप उसे नोट डाउन कर सकते हैं। 10th, 12th और BSc 3rd year botany और MSc first semester वाले, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल, इसे आप जरूर कर लेना नोट, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते स्टार्ट, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। तो पढ़ते हैं खाद्य जाल होता क्या है। तो अधिकांश पारिस्थितिक तंत्र में अनेक प्रकार के उत्पादक, जैसे हमारे हरे पौधे हो गए, उपभोक्ता उनको खाने वाले, ठीक है, उत्पादक और उपभोक्ता होते हैं। इस प्रकार से कई खाद्य श्रृंखला एक दूसरे से संबंधित होती हैं, एक प्रकार का जाल सा बना लेती हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, खाद्य जाल कहते हैं, जैसे कि food web कहते हैं। यहाँ पर आपको हम Example द्वारा समझा देते हैं। जैसे कि यहाँ पर क्या हो गया, टिड्डे, ठीक है, टिड्डे हो गए यहाँ पर, टिड्डे, पक्षी, चील, यहाँ पर ये एक खाद्य जाल है, ठीक है। अभी हम सेकंड खाद्य जाल के बारे में भी देखेंगे। जैसे सेकंड खाद्य जाल क्या है, चूहे, बिल्लियाँ, भेड़ियाँ हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट खाद्य जाल के बारे में देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं टिड्डे, टिड्डे क्या खा सकते हैं, हरे पौधों को, ठीक है। और पक्षियाँ किसका भक्षण कर सकती हैं, टिड्डों का, ठीक है। और जो चील होते हैं, चील पक्षियों को खा सकते हैं। यहाँ पर एक जाल बन रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर सेकंड जाल ये है, ठीक है। सेकंड जाल के बारे में देख लेते हैं। यहाँ पर जो चूहे और गिलहरी होते हैं हरे पौधों को खा सकते हैं, ठीक है। और जो बिल्लियाँ होती हैं चूहे और गिलहरी को खा सकती हैं अपने भोजन के रूप में। और जो भेड़िया होते हैं वो बिल, बिल्लियों को खा सकते हैं, ठीक है। तो क्या करते हैं, एक ये खाद्य जाल सा बनाते हैं, ठीक है। अब ये क्या हो गया, अब यहाँ पर जो कंडीशन होने वाली है, यहाँ पर जो भेड़िया होता है ये भेड़िया पक्षियों को भी खा सकता है, ठीक है। और जो बिल्लियाँ होती हैं, बिल्लियाँ होती है टिड्डों को खा सकती हैं। और जो चील होता है, जो चील होता है बिल्लियों को खा सकता है। तो ये क्या, क्या होता है, ये एक दूसरे पर मतलब एक जाल सा बना रहे हैं, ठीक है। मतलब ये एक पक्षी जो है दो पक्षियों को मतलब खा सकते हैं, मतलब जीव जंतुओं को खा सकते हैं, जिससे क्या होता है, यहाँ पर एक खाद्य जाल का निर्माण होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, खाद्य जाल या food web कहते हैं, ठीक है। फूड मतलब क्या होता है, भोजन। तो यहाँ पर हमने आपको बता दिया प्रॉपर तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर हम और पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। जो खाद्य जाल में पाए जाने वाले जीव विभिन्न स्तरों में एक स्तर से संबंधित होते हैं, मतलब जो खाद्य श्रृंखला में जो खाद्य जाल में पाए जाते हैं, ठीक है, विभिन्न स्तरों में एक दूसरे से संबंधित होते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, जैसे कि टिड्डे बिल्लियों से होते हैं, ठीक है, बिल्लियाँ टिड्डे से होते हैं, इस टाइप से एक दूसरे से संबंधित होते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, खाद्य जाल कहते हैं। उपलब्ध भोजन के आधार पर प्रत्येक स्तर पर विभिन्न जीव विभिन्न स्तरों के एक स्तर अधिक जीवों पर निर्भर होते हैं, मतलब एक जीव दो पर निर्भर हो सकता है, ठीक है, या एक ही जीव तीन पर निर्भर हो सकता है। क्या होता है वो, खाद्य जाल होता है, ठीक है।
चूहा कई प्रकार के, चूहे कई प्रकार के तने, जड़ व बीज खाता है। सांप चूहों का शिकार करता है, जैसे कि आपको पता ही होगा सांप चूहों को खा सकता है और गिद्ध सांप को खा सकता है, मतलब इसका शिकार कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, इस प्रकार से, इस प्रकार से यह जटिल खाद्य श्रृंखला का खाद्य जाल का निर्माण करता है, मतलब एक जटिल खाद्य श्रृंखला से एक खाद्य जाल का निर्माण करता है, जिसे हम क्या कहते हैं, Food web कहते हैं। अब देख लेते हैं हम जो पारिस्थितिक मतलब इकोसिस्टम होता है उसमें खाद्य जाल की जितनी अधिक खाद्य श्रृंखला के रूप में वैकल्पिक युक्तियां होती हैं उतनी ही अधिक जीवित प्राणियों का स्तर समुदाय होता है, मतलब कम्युनिटी होती है। जितनी मतलब उसमें खाद्य जाल के लिए ऑप्शन रहेंगे, जैसे क्या हो गया खाद्य जाल हमारा क्या हो गया, जैसे कि एक खाद्य जाल है, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था, जैसे पक्षी, ठीक है, पक्षी क्या खा सकते हैं, पक्षी टिड्डों खा सकते हैं, ठीक है, और, और जो चील होते हैं पक्षी खा सकते हैं। इसी टाइप से क्या होता है, इनकी वैकल्पिक युक्तियां होती हैं। जैसे यदि किसी क्षेत्र में शासक मतलब खरगोश कम हो जाए तो क्या उसका शिकार करने वाले द्वितीयक उपभोक्ता खाद्य मतलब द्वितीयक उपभोक्ता बाज पक्षी भी कम हो जाएगी? वास्तव में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि, क्योंकि शासक के मतलब जो खरगोश होते हैं उनके कम होने से वनस्पतियों को अधिक उगने का मौका मिलेगा, ठीक है। क्यों मिलेगा? क्योंकि जैसे ही, जैसे ही मतलब ये जो खरगोश होते हैं ये घास खाना बंद कर देंगे, मतलब शासक कम हो जाएंगे तो वनस वनस्पतियों को उगने का मौका मिल जाएगा, मतलब जो घास होती है उनको उगने का युग उगने का मौका मिल जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या होता है उनको, जिससे फल व बीज फल व बीज अधिक उत्पन्न होंगे, परिणाम स्वरूप उस स्थान पर चूहे अधिक उत्पन्न होंगे, जैसे कि और बाज खरगोश के स्थान पर चूहों को खाने लगेंगे, ठीक है। खरगोश के स्थान पर किसे खाने लगेंगे, चूहों को खाने लगेंगे, और बाज अपनी संख्या में बने बनाए रखेंगे, मतलब जो अपनी बाज रहते हैं अपनी संख्या को बनाए रखेंगे, ठीक है। जैसे कि खरगोश की संख्या कम होती है तो घास भी ज़्यादा होगी, ठीक है। इस प्रकार क्या होगा, चूहों को खाने लगेंगे क्या बाज, और अपनी संख्या को बनाए रखेंगे। इस प्रकार से खाद्य जाल के जितने खाद्य वैकल्पिक रास्ते होंगे उतने ही जीव मतलब कम्युनिटी स्तर होंगे, मतलब उतने ही स्थायी होंगे तथा पारिस्थितिक तंत्र संतुलित रहेगा। वैसे ही जैसे कि यहाँ पर जो खरगोश होते हैं वो क्या खा लेते हैं, घास खा लेते हैं, तो क्या होता है वहाँ पर जो वनस्पति नष्ट होती है, ठीक है। जैसे ही अगर जैसे यहाँ पर शासक कम होने लगेंगे तो वनस्पति ज़्यादा उगेगी, ठीक है। तो इस टाइप से क्या होता है दोस्तों, ये खाद्य श्रृंखला का एक निर्माण करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा, मैंने आपको फुल डिटेल्स में बता दिया है, ठीक है। आप इन्हें नोट डाउन जरूर कर लेना दोस्तों, और आपके लिए मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है दोस्तों, और इसे नोट डाउन जरूर कर लेना एक बार और आप देख लीजिए, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching my video.